मैं ललित सिंह आप सभी किसान भाइयों को एक बार फिर से अपने चैनल पे नमन करता हूं और मिलवाते हैं एक ऐसे किसान से जो ऑल ओवर Haryana नहीं, ऑल ओवर हिंदुस्तान का एक गिना चुना पशुपालक है। और देखिए जहां तक ये नज़र आ रहा है, किसान का बेटा, मानो किसान का बेटा धरोहर ही किसान होता है। और ये अपने पिता के कार्य को किस तरह अंजाम देते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हुए भी बड़े हाथी छोटे किसान। दिखाते हैं आपको क्या राज है। असल Haryana के जो पशुपालक हैं, इनके नस नस में एक जोश होता है, एक काम करने की ललक होता है। ये सुमेश भाई का लड़का है और जो अपने पिता के काम को अंजाम देते हैं। पढ़ाई को पूरा करने के बाद क्या शौक़ रखते हैं पशुपालन से और कितना लगाव होता है इनको अपने पशु से या अपने घर के जो काम हो हैं उनसे। तो मिलवाते हैं पहले तो इस नन्हे किसान से और पूछते हैं इनका नाम क्या। बेटा आपका नाम क्या है? हितेश नाम है इनका। और बहुत प्यारा बच्चा है और जहाँ तक देखा जाए ये अपने पापा के काम को अंजाम देते हैं। इनको कितनी बड़ी शौक़ है पशुपालन से, यही आगे कर जा कर के एक अच्छे उन्नत किसान मिल बनेंगे। तो मिलते हैं पशु मालिक सुमेश भाई से। सुमेश भाई राम राम।
राम राम भाई ललित, और ठीक ठाक?
हाँ ठीक ठाक, अपना सुनाओ भाई साहब।
धन्यवाद भाई, इतनी दूर आप हमारे पास आए, बहुत बहुत धन्यवाद भाई का। और
शुक्रिया भाई साहब। तो क्या एज हुई है अपने इस बुल की?
लगभग पाँच साल के एस्टिमेट में है
पाँच साल की एज हुई है। जहाँ तक देखते हैं जो बॉडी स्ट्रक्चर इसका है, जो हाइट लेंथ पर्सनालिटी, हम आज तक तो इतने लंबे चौड़े बुल कभी देखे नहीं थे ऑल ओवर अपने एज में। बट मैं यहाँ जब Haryana आया तो देखा ये किस एज का और किस हाइट का है। तो पूछते हैं सुमेश भाई से, ये थोड़ी वीकनेस टाइप जो आप देख रहे हैं ये सीमेंस बैंक से अभी आया ही है और लगभग ये लंबे टाइम तक सीमेंस बैंक में ही रहते हैं, जिसका एक वजूद होता है कि लंबा टाइम तक सीमेंस बैंक में छोड़ने के बाद ही हम जो भी पशुपालक हैं या जो भी बुल मालिक हैं उसको अच्छे ड्रॉ सीमेन मिल पाते हैं। तो सुमेश भाई से बात करते हैं। सुमेश भाई, इस झोटे का नाम क्या है? पहले आप नाम बता दो हमको।
इसका बुल, बुल का नाम है सरताज तालु।
सरताज तालु।
सरताज तालु। और इसका जो फादर है उसका सम्राट तालु।
जी जी,
इसकी माँ का नाम लंबो है। माँ का रिकॉर्ड सताईस किलो आठ सौ ग्राम और दादी का तेईस किलो है।
जहाँ तक आपने सुना कि माँ का भी और दादी का भी दोनों मिल्क,
तीन पीढ़ी का डीएनए टेस्टेड बुल है, mother father and grand mother.
तो सारे रिकॉर्डेड पशु से ये एक कोहिनूर निकला है, जिसे हम ब्लैक गोल्ड भी कह सकते हैं। और जहाँ तक पूछते हैं भाई साहब से कि इनके बच्चे अभी कितने एज तक के आ गए हैं?
इसके बच्चे बारह पंद्रह सत्रह महीने के हैं।
बारह पंद्रह सत्रह महीने के। तो बच्चे भी काफ़ी अच्छी
नहीं, बच्चे बहुत हेल्थी आते हैं और लंबाई ऊंचाई नीचे थना की दूरी मतलब बहुत सोहने बच्चे आ रहे हैं, दूध पे अच्छी आशा करते हैं।
दूध भी अच्छा। भाई मेहनत किया हुआ जो भी काम होता है ना, थोड़ा लेट ही लेकिन अच्छा रंग लाता है। और जहाँ तक बुल का हम देखें तो मिल दिखलाते हैं आपको, इसकी रिंग सिंग देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात इसकी ये है ना कि इसके
बोलो।
सबसे बड़ी बात यह है कि इसके स्वभाव को आप देखिए, जहाँ तक इसकी जो हाइट है, मानो अपने पे आ जाए तो फिर किसी का सुने ना, फिर भी ये कितने शांत स्वभाव से खड़ा है। और लगभग हम इसको चार या पाँच मिनट से खड़ा कर रखे हैं, एक पोज में ही ये खड़ा है और एक बार भी हिलता नहीं है। तो हम अपने चैनल पे इसी तरह एक से एक गिने चुने बुल या गिने चुने पशुपालक हम आप सभी किसान भाइयों को दिखलाते रहेंगे। और इस वीडियो का बस एक ही मतलब उद्देश्य है कि हमारे यहाँ जो पशुपालन से दूरियाँ बनती जा रही हैं लोगों की, वो थोड़ी नज़दीकियाँ बने और हम भी पशुपालन से कुछ अर्न करें। ऐसा नहीं कि पशुपालन से कुछ नहीं मिलता है, आप अच्छा वर्क करोगे तो अच्छा रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। जैसे हरियाणा के ऑल ओवर जो भी किसान हैं, जितने भी ब्रांडेड किसान हैं, जिनके अच्छे बुल हैं, वो सारे कुछ ना कुछ वर्क करके ही आज इस मुकाम तक पहुंच पाए हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर काम करने के बाद कुछ रिजल्ट नहीं आता है। हमारे यहाँ बिहार में लोग पशुपालन से मुंह मोड़ता ही जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर रुचि दिखलाते हैं आप किसी काम में तो उसका रिजल्ट बेहतर ही आता है। हाँ, थोड़ा हमारे यहाँ सबसे बड़ी समस्या है ब्रीड की। हमारे यहाँ नस्ल ना होने के कारण जो है ना सो थोड़ी कठिनाइयाँ होती हैं, अच्छे दूध की भैंस नहीं मिल पाती हैं और अच्छे दूध की भैंस ना होने के कारण हमारा जो भी ऑल ओवर खर्चा है, कॉस्ट है, उसमें थोड़ी दिक्कत होती है। तो बस एक ही कहना है मेरा कि हमारे यहाँ के जो भी किसान हैं इस चीज़ को काफ़ी नज़दीकी से समझे और इस कार्य को करे और एक अच्छे बुल का सिलेक्शन करे जिनकी एक अच्छी रिकॉर्ड हो, उनके मिल्क लाइन, जो भी बुल हैं उनकी माँ का क्या है या उनकी दादी का क्या मिल्क लाइन है, उस बुल के सीमेंस को अपने जानवरों पे एआई करवाए और उनका अच्छा रिजल्ट ले। तो हम अपने सभी दर्शकों से बस यही कहेंगे कि एक अच्छे पशुपालक का यही एक मात्र लक्ष्य होता है, जो कि अच्छे सीमेंट सिलेक्शन से आप अच्छे बच्चे लेते हैं और जाकर के आगे वही अच्छा बच्चा हमारे को अच्छी दूध देती है। तो हमारे इस वीडियो का बस यहीं पे हम समापन करते हैं और सभी दर्शकों को एक बार फिर से नमन करते हैं।